अब देखिए जरा, जब मैंने इन्होंने मेरे यूट्यूब में वीडियो देखा, बहुत सारे रोगी जो हमारे यहाँ से ठीक हुए हैं उनके बातें सुनी, उसके बाद इनके मन में आया कि चलो मुझे भी वैद्य से दवाई लेना चाहिए। फिर चूंकि मेरा तो वही एक तरीका है, एक पहले मैं रोगी से प्रश्न परीक्षण करता हूँ, स्पर्श परीक्षण, प्रश्न परीक्षण। उस संदर्भ में जब मैंने रोगी से सवाल किया तो देखिए जरा, पाँच साल चार महीने का बच्चा है, आ, इसके जब डिलीवरी हुआ उस समय कोई दिक्कत नहीं थी, आ, लेकिन बाद में क्या हुआ, तीन चार महीने के बाद बच्चे को आ, मिर्गी का दौरा आना शुरू हुआ। बच्चे के जो सिम्टम्स है उससे मैंने जो डायग्नोस किया, फिर उसको आप देखिए जरा कैसे डायग्नोस किया और उसके आधार पर मैंने कैसे आयुर्वेदिक चिकित्सा विधि को मैंने एक प्रोटोकॉल मैंने तैयार किया आयुर्वेदिक ग्रंथ, क्योंकि मैं रोज आयुर्वेद पढ़ता हूँ, मैं जो ग्रंथ है उसका मैं नित्य अध्ययन करता हूँ, मैं स्टूडेंट को पढ़ाता भी रहता हूँ, इसलिए मेरा मेरे दिमाग में हमेशा सूत्र और उसके जो फार्मूला है वो मेरे दिमाग में हमेशा बैठा रहता है। यदि आप भी एक सफल चिकित्सक बनना चाहते हैं तो आपको भी चाहिए कि रोज आप चरक संहिता, अष्टांग हृदयम, ये सारे बुक जो है आप रोज उसको पढ़ा करिए समय निकाल के। अब देखो लक्षण क्या है। <clears throat> बच्चे को, बच्चे के शरीर में जब बुखार आता है तो उसके बाद दौरा आता है या दौरा आने के बाद बुखार आता है, यानी उसके दौरे का बुखार से बड़ा ताल्लुकात है। शरीर से पसीना नहीं निकलता, इसीलिए उसके शरीर से बार बार बुखार आता है, शरीर में ठंड बहुत ज़्यादा लगता है। एक तो ये हो गया। दूसरे नंबर में बदबूदार उसका लेटिन, बदबूदार पेशाब बहुत ज़्यादा आता रहता है, कुछ भी खाएगा पिएगा तो उसको लूज मोशन होता रहता है। ये दोनों जो लक्षण है हमारे लिए पर्याप्त है इसके आयुर्वेदिक चिकित्सा करने के लिए। सबसे ज़्यादा दौरा, रोज उसको दौरा पड़ता रहता है और रोज उसको अतिसार यानी कि जो लूज मोशन होता रहता है और उसको लूज मोशन के आगे, इसके दौरे के आगे और पीछे बुखार आना कंपलसरी है। क्योंकि अब वो पेशेंट तो लखनऊ में है और मैं पंजाब में हूँ, तो मैंने उसको प्रश्न परीक्षण तो हो गया। अब मैंने थोड़ा सा क्या किया, उसको बोला कि भाई बच्चे को बेड में लेटाओ और पूरे पेट में थोड़े से उसको प्रेस करो अलग अलग जगह में। जैसे उसने नाभि की थोड़ा सा दो उंगल ऊपर प्रेस किया तो बच्चे को दर्द हो गया। बस नाभि की दो उंगल अगर प्रेस करने से किसी को भी काफ़ी ज़्यादा भयानक दर्द, चीख उठता है अगर, तो समझ लीजिए कि यह इसके आ, यह क्या है, या इसका अपानवृत व्यान है, ऐसा हमने सोचना है। वैसे शरीर में मंदाग्नि है और आम अवस्था में शरीर है और उससे आ, हमारे धातु के साथ साथ शुक्र धातु तक उसका नेगेटिव इफेक्ट है, नेगेटिव प्रभाव है, ऐसा हमें सोचना चाहिए। आ, जब दौरा आता है तो उसके टाइम में हार्ट बीट बहुत ज़्यादा तेज हो जाता है, लेफ्ट हैंड में इसको टाइटनेस ज़्यादा होता है, पैर हमेशा ठंडा और शरीर हमेशा इसका गर्म होता है। तो देखिए जरा, पसीना ज़्यादा आना, पसीना बिल्कुल भी ना आना, अंगों में जकड़ाहट होना, ये उदानावृत व्यान का लक्षण है। और विणमूत्र की अति प्रवृत्ति होना, मूत्र और मल का अति प्रवृत्ति होना अपानावृत व्यान का लक्षण है। अतिसार, मोह, अग्निमांद्य, यह हमारा अपानावृत उदान है। तो हमारा जो है चिकित्सा उदानावृत व्यान, अपानावृत व्यान, अपानावृत उदान, बस इसके इर्द गिर्द हमारा घूमेगा। अब ये समूचा जो ये लक्षण है ये कौन से रोग में आता है? जब आप पढ़ोगे भेषज रत्नावली तो वहां पर आपको ज्वरातिसार अध्याय नाम का एक अध्याय मिलता है। ज्वरातिसार यानी जहां ज्वर और अतिसार दोनों एक साथ में हो, ज्वर के बाद अतिसार, ज्वर से पहले अतिसार, या दौरा से पहले ज्वर, दौरा के बाद ज्वर, बुखार और अतिसार दोनों अगर साथ में चलते हैं तो हालांकि चरक में तो यह संदर्भ नहीं है, लेकिन भेषज रत्नावली में है ये संदर्भ। तो इस संदर्भ में भेषज रत्नावली जब पढ़ोगे तो इसकी चिकित्सा विधि सूत्र वहां दिया है, हम अपने मर्जी से चिकित्सा नहीं कर सकते। पहले हमने देखना है कि जो ये लक्षण है कौन से ग्रंथ में किस अध्याय में बताया है, यानी उसका संदर्भ कौन से रोग से है। तो हमने यहाँ पकड़ा ज्वरातिसार अध्याय। फिर दूसरे नंबर में हमने यहाँ पर वायु, क्योंकि ये वा, ये वायु से संबंधित व्याधि है, तो उदानावृत व्यान, अपानावृत व्यान, अपानावृत उदान, ये तीन सूत्र और इसके संदर्भ में जो उपचार हमारा, जैसे उदानावृत व्यान अगर हो तो इसके लिए पसीना को निकालने की व्यवस्थाएं हमें करनी चाहिए, जो कि स्वेद को अत्यंत प्रवृत्त करे, कुछ ऐसा दवाई देना है। अपानावृत व्यान जहां पर विण और मूत्र की अत्यंत प्रवृत्ति हो रहा है, मूत्र की प्रवृत्ति ज्यादा होने का मतलब है क्योंकि शरीर से पसीना नहीं आ रहा है, वही जो उदक भाव है वो मूत्र के रूप में प्रवृत्त हो रहा है, मल के रूप में हो रहा है। तो जैसे ही हम संग्राहक औषधि देंगे तो पसीना न आने से जो शरीर में उदक भाव की वृद्धि हो रही है उसमें ठीक हो जाएगा। संग्राहक द्रव्य देने से। अपानावृत उदान में हमने क्यों उदान के आवृत होने से अपान ने आवृत किया तो अतिसार बार बार लूज मोशन हो रहा है, उसको मिर्गी के दौरे आ रहे हैं, तो यहाँ पर चिकित्सा में अग्नि दीपन और ग्राही द्रव्य देने के लिए सूत्र बताया हुआ है। लेकिन इसके विपरीत जब हम ज्वरातिसार, क्योंकि ज्वरातिसार तो इस बच्चे को है, तो जब ज्वरातिसार अध्याय देखेंगे तो वहां पर क्या लिखा हुआ है, ज्वर के लिए जो दवाई दिया जाता है वो अतिसार को बढ़ाने वाला है, और अतिसार के लिए जो हम संग्राही द्रव्य देते हैं वो ज्वर को बढ़ाता है। यानी कि ये विपरीत व्यवस्था हो रहा है, ये इसीलिए असाध्य है, इसीलिए वो बच्चा बेचारा, वैसे तो उसका प्रॉपर चिकित्सा कहीं हो ही नहीं रहा था, तो यहां पर ज्वर के दवाई देने से अतिसार गड़बड़ हो जाता है, अतिसार के दवाई देने से ज्वर गड़बड़ हो जाता है।
किस, किसकी दवाई दे? तो उन्होंने jwaratisar अध्याय में भेषज रत्नावली में बताया हुआ है कि एक शरीर में जो अपक्व आम है वही आम के होने से ज्वर और अतिसार ये दोनों हो रहा है। इसीलिए पहले हम जो चिकित्सा करेंगे उस अपक्व आम को डाइजेस्ट करने की व्यवस्थाएं करेंगे। तो लंघन, सबसे पहले लंघन करना है, फिर आम पाचक द्रव्य देना है। वह जो आम है जैसे उसका पाचन होगा उसके बाद छोटा सा एक हम बमन करेंगे, क्योंकि आम के लिए बमन ही है। छोटा सा बालक है, इसको हम बमन नहीं कर सकते, तो मैंने यहाँ पर बमनोपग महाकषाय देने का व्यवस्था मैं अभी यहाँ बना रहा हूँ। तो लंघन करेंगे, फिर आम पाचक द्रव्य दे करके छोटा सा देखूंगा मैं आ, इसको अगर बमन कराया जा सके तो, नहीं तो बमनोपग महाकषाय दे करके फिर पहले नंबर में लंघन आम पाचक करके हम क्या करेंगे, उदानावृत व्यान अपानावृत व्यान अपानावृत उदान, इसका हम चिकित्सा में इसी हिसाब से, क्योंकि इसको चिकित्सा करना इतना सामान्य नहीं है, क्योंकि छोटा बच्चा है, पहले से शरीर उसका बहुत ज़्यादा कृश है, तो ऐसे में बमन तो हम कर नहीं सकते, लेकिन लंघन और आम पाचन तो कर सकते हैं। देखो जरा, ये अपानावृत व्यान है तो यही इसका आम पाचन भी कर देगा। जैसे सौंठ है, आम को आपको पता है आम पाचक है, मुलेठी है, आम्रत्वक आम का छाल है, बिल्व मज्जा यह भी संग्राहक भी है, मल को भी अति प्रवृत्ति होने नहीं देता, पंचकोल है, यह भी आम पाचक है, अजवाइन है, दूब घास है। तो इन सभी को काढ़ा बना करके उस काढ़ा में चावल रात को, क्योंकि आपको पता है रस प्रदानम आहार द्रव्यम और वीर्य प्रदानम औषध द्रव्यम, तो सबसे पहले हम आहार द्रव्य रस प्रदान जो जड़ी बूटी इसके ही इसका जो है मंड बना करके हम बच्चे को देंगे। कुछ दिन तक मंड देते देते इसका आहार प्रदान जो जो आहार प्रदान जो औषध जो रस द्रव्य है उसके माध्यम से जब शरीर में जाएगा ये, और साथ साथ में इसको हम कुछ लंघन कराएंगे पहले दो तीन दिन तक, उसके बाद फिर आम पाचन के लिए कुछ दूसरे दवाई के साथ ये भोजन देंगे, इससे आम का पचन होगा। आम के पचन होने के बाद फिर इसके स्वेदा स्वेद को प्रवृत्त करने के लिए और अपान खोलने के लिए सहजन एरंड के जड़ का छाल, आंख के जड़ का छाल, सफेद पुनर्नवा, लाल पुनर्नवा, जौ, काली तिल, इनके काढ़ा बना करके शहद में मिला करके दे देंगे। हालांकि ये हमारा वैसे रत्नावली में तो इस तरह से करने के लिए मना किया हुआ है, लेकिन चूंकि छोटा सा बच्चा है तो उसको हम बमन नहीं कर सकते, तो आम को हम इसी तरह से निकाल सकते हैं बाहर। कोई दूसरा रास्ता तो मुझे अभी मिल नहीं रहा है। अगर आपको कुछ यहाँ अपने स्तर पर कुछ करने के लिए आपको दिखता है तो आप कृपया कमेंट बॉक्स में आप लिख लेना, मैं फिर उस विधि के ऊपर विचार करूंगा। लेकिन अभी इस संदर्भ में मेरे बुद्धि के हिसाब से बस यही है कि पहले लंघन करा करके आम पाचन कराऊं। आम पाचन जब होगा तो साथ साथ में ये भोजन भी लंघन के साथ ही ये जो चावल में इस काढ़ा के साथ चावल पका करके इसको मंड बना करके दूं, पाँच छः दिन तक। उसके बाद फिर उस बच्चे की स्थिति को देख करके स्वेदोपग महाकषाय इस रूप में दूं ताकि उदान भी प्रवृत्त हो जाए, व्यान वायु भी स्वेद के माध्यम से बाहर निकल जाए और सही तरीके से प्रवृत्ति हो। उसके बाद फिर हम इसको कुछ रसायन कल्प देंगे अगर जरूरत पड़ा। मुझे तो जहाँ तक लगता है इतना करने से ही इसका काम हो जाएगा। अगर इसके अलावा भी आपको अगर कोई अच्छा उपचार सूझता है इस संदर्भ में तो आप जरूर बताइए। नमस्कार।